हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Dori के साथ नेक का बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बनाएंगे जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। तो चलिए हम आज के इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो डिज़ाइन रेडी करने के लिए उसके लिए सबसे पहले हमें अपना नेक कट करना है। तो नेक कट करने के लिए मैंने ये बुकरम ली है जिसे मैंने ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है, ये देखिए। तो अब हम इस पर अपने नेक की मार्किंग करेंगे। तो ये एक तरह का डबल Neck design है, ये शॉर्ट राउंड नेक आएगा हमारा। तो उसके लिए हम नेक की ना चौड़ाई को पहले मार्क करेंगे। तो चौड़ाई इसकी ना मैं यहाँ पे तीन इंच मार्क कर रही हूँ। तो टोटल चौड़ाई हमारे पास नेक की छः इंच आ जाएगी। तो तीन इंच को ना हम इस तरीके से सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो अब हमें यहाँ से नेक की गहराई को मार्क करना है। तो गहराई मैं यहाँ पे चार इंच ले रही हूँ नेक की। तो चार इंच को भी ना हमने इसी तरीके से सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो अब हम इसी डायमेंशन के अंदर अपना नेक ड्रॉ करेंगे। तो मैं यहाँ पे राउंड नेक ड्रॉ कर रही हूँ। आप पहले हल्का हल्का मार्क करके देख लीजिए, जो भी मार्किंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट आ जाए ना आप उसे इस तरीके से डार्क कर लीजिए। तो ऐसे हमारा ये शॉर्ट राउंड नेक ड्रॉ हो चुका है। अब हमने बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम को ड्रॉ करना है, तो वो हम इंची टेप से नाप करके मार्क करेंगे। इस तरीके से इंची टेप को अपनी मार्किंग के ऊपर रखेंगे और बाहर की तरफ ना लगभग पौना पौना इंच ऐसे मार्क कर लेंगे, एक इंच से दो पॉइंट कम। तो अब हम अपनी ये वाली मार्किंग को मिला देंगे। तो अब हमने ना इसके बाद दो इंच का गैप लेना है अपने नेक के बीच में। तो इस तरीके से इंची टेप को ये वाली मार्किंग के ऊपर रखेंगे और बाहर की तरफ ना दो दो इंच ऐसे मार्क कर लेंगे। तो अब हम ये वाली मार्किंग को भी मिला देंगे। तो अब हमने यहाँ से भी एक्स्ट्रा बुकरम को बाहर की तरफ ड्रॉ कर लेना है, लगभग पौना पौना इंच। तो ये हमारा जो शॉर्ट राउंड नेक है ना, इसमें यहाँ पे हल्का we cut भी आएगा इस तरीके से। आधे इंच का टोटल कट आएगा हमारा ये we cut. तो अब हमने ना इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेना है। तो ये बड़ा वाला नेक हमारा ऐसे आ जाएगा और ये बीच में कैप वाला जो पैटर्न है ना इसे हम साइड में रख देते हैं और ये शॉर्ट राउंड नेक हमारा ऐसे आ जाएगा we cut के साथ। तो अब हम इन्हें सेम कुर्ती वाले फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए बड़े वाले नेक को मैंने सेम कुर्ती वाले फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और इसको साइड से फोल्ड करते हुए ना यहाँ पे सिलाई भी लगा ली है। तो अब हम इसे अपनी कुर्ती पे रख के पलटेंगे। तो ये मेरी ग्लेस कॉटन की कुर्ती है। कुर्ती को हम ऐसे सीधा करके रखेंगे और नेक को इसके ऊपर हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे, बिल्कुल सेंटर में रखेंगे। सबसे पहले सेंटर में एक रफ स्टिच, उसके बाद बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे सिलाई।
तो ऐसे बुकरम के किनारे किनारे पे हमने सिलाई लगा ली है। अब हम ये बीच वाले फैब्रिक को कट कर देंगे अपनी सिलाई के साथ लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए। तो ऐसे बीच वाले फैब्रिक को हमने कट कर लिया है। अब हम इसमें छोटे छोटे कट्स भी लगा लेंगे। तो कट्स भी इसमें लग चुके हैं। अब हम इसे पलट लेते हैं। तो ऐसे इसे अंदर की तरफ पलटते हुए ना हम यहाँ पे एक रफ स्टिच कर लेंगे। तो ऐसे हमने बड़े वाले नेक को कुर्ती पे तैयार कर लिया है। अब हम इसके बीच वाले यानी कि गैप वाले पैटर्न को रेडी करेंगे। तो ये जो दो इंच के गैप वाला पैटर्न हमने कट किया है ना, इसे हमने सेम कुर्ती वाले फैब्रिक के ऊपर ना इस तरीके से रखते हुए इसके अंदर और इसके बाहर ना बिल्कुल इसके बराबर बराबर मार्क कर लेना है। लेकिन उससे पहले ना आप इस वाले फैब्रिक के ऊपर ऐसे पेपर पेस्टिंग लगा लें पीछे की तरफ। तो ऐसे हम गैप वाले पैटर्न को सेट करके रखेंगे फैब्रिक के ऊपर और चौक के साथ ना बिल्कुल इसके बराबर बराबर मार्क कर लेंगे फैब्रिक के ऊपर। तो ऐसे मैंने गैप वाले पैटर्न को रखते हुए ना फैब्रिक के ऊपर बिल्कुल इसके बराबर बराबर मार्क कर लिया है। तो अब हम इस पैटर्न में ना डोरी का डिज़ाइन रेडी करेंगे। तो उसके लिए डोरी को मैंने पहले से तैयार करके रखा है। अब हम इससे ना लगभग तीन तीन इंच के छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे। तो ऐसे हमने सारी डोरी से छोटे छोटे पीसेस कट कर लिए हैं। अब हम इन्हें ना यहाँ पे अपने पैटर्न के ऊपर रख के स्टिच करेंगे। तो इस तरीके से एक डोरी लेंगे और इसे ऐसे रखेंगे अपनी मार्किंग के बिल्कुल ऊपर ऐसे रखेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा देंगे अपनी मार्किंग के बिल्कुल ऊपर ऊपर। तो अब हमें डोरी के बीच में ना लगभग एक पैर का गैप लेना है और इसी तरीके से डोरी को रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है। ऐसे ही एक एक पैर के गैप पे ना हमने चार डोरियाँ एक साथ ही स्टिच कर लेनी है। अब हमने ना लगभग इसके बीच में पौने इंच का गैप लेना है। तो ऐसे हम लगभग पौने इंच का गैप लेंगे और यहाँ पे फिर से चार डोरियाँ ऐसे ही एक एक पैर के गैप के ऊपर स्टिच कर लेंगे। तो ऐसे ही हमने चार चार डोरियों के सेट ना पूरे पैटर्न के ऊपर अपने स्टिच कर लेने हैं। तो ऐसे हमने डोरियों को रखते हुए ना अंदर की तरफ तो सिलाई लगा ली है। अब हमने इन्हें बिल्कुल सीधा सीधा रखते हुए ना बाहर की तरफ भी सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे ही हम सारी डोरियों को सीधा सीधा रखते हुए ना बाहर वाली मार्किंग के ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे।
तो ये देखिए हमने सारी डोरियों को अंदर और बाहर दोनों तरफ से सिलाई लगा ली है। अब हमने इसके बीच में ना एक फैब्रिक पट्टी स्टिच करनी है, तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो फैब्रिक पट्टी रेडी करने के लिए मैंने लगभग डेढ़ इंच चौड़ी ये एक पट्टी कट की है और लंबाई में आपने थोड़ी ज़्यादा लेनी है क्योंकि हमें इससे छोटी छोटी पट्टियाँ कट करनी है। अब हम इसे इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे। तो पहले हम ऐसे और फिर ऐसे सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। तो ऐसे सिलाई लगाते हुए ना हमें लगभग आधे इंच चौड़ी एक पट्टी रेडी कर लेनी है। तो ऐसे हमने पट्टी पे सिलाई लगा ली है। अब हम ना बंद वाली साइड से इसे पलट लेंगे। तो बंद वाली साइड से ना हम इसे थोड़ा सा अंदर की तरफ करते हुए ना किसी भी सिलाई या पिन की मदद से इसे यहाँ से पलट लेंगे। तो ऐसे हमने इस पट्टी को पलट लिया है। अब हमने क्या करना है, ये जो सिलाई है ना इसे बिल्कुल सेंटर में लाते हुए इस तरीके से इसे बिल्कुल सेंटर में लाते हुए ना हमें इसको प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है। तो ऐसे हमने पट्टियों को प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। अब हम इससे लगभग डेढ़ डेढ़ इंच के छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे। तो ऐसे हमने पट्टियों को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, ये वाली पट्टी को ना इन डोरियों के नीचे से ऐसे घुमा लेंगे। ऐसे बिल्कुल सेंटर से हम डोरियों के नीचे से इसको निकाल के ना यहाँ पे सुई धागे के साथ इसे स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए हमने पट्टी को यहाँ पे सुई धागे के साथ स्टिच कर लिया है। अब हमने ऊपर से एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लेना है। तो ये जो हमने पट्टी पे सिलाई लगाई है ना, इसे हमने ऐसे डोरियों के पीछे घुमा के इस तरीके से सेट कर लेना है। ऐसे हम पट्टी को घुमा के ना सेट कर लेंगे ताकि सिलाई हमारी ऊपर की तरफ दिखाई ना दे। तो बिल्कुल ऐसे ही हमें सारी डोरियों के बीच में ना ये वाली पट्टियाँ स्टिच कर लेनी हैं। तो ये देखिए सारी पट्टियाँ हमने डोरियों के बीच में ऐसे स्टिच कर ली हैं। अब हम इस पैटर्न को ना अपनी कुर्ती वाले बड़े वाले नेक के साथ स्टिच करेंगे। तो इसे इस तरीके से हम सेट करके रखेंगे और कुर्ती वाला नेक ना इसके ऊपर हम इस तरीके से रखेंगे सेट करके, ऐसे रखेंगे नेक को इसके ऊपर और यहाँ पे ना किनारे की सिलाई के साथ इस पैटर्न को कुर्ती पे स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने किनारे की सिलाई के साथ इस पैटर्न को कुर्ती पे स्टिच कर लिया है। अब हमने इसके बीच वाला यानी कि छोटे वाले नेक को रेडी करना है। तो उसके लिए ना हम ये बीच वाले फैब्रिक को यहाँ से कट कर देंगे। तो अपनी सिलाई के साथ लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए ना बाकी सारे हमने बीच वाले फैब्रिक को ट्रिम कर देना है।
तो ऐसे हमने बीच वाले फैब्रिक को ट्रिम कर दिया है। अब हम छोटे वाले नेक को तैयार करेंगे। तो ये जो हमने छोटा वाला नेक कट किया था ना, उसे मैंने सेम कुर्ती वाले फैब्रिक के ऊपर पेपर पेस्टिंग के साथ पेस्ट कर लिया है। और इसके साथ का ही ना मैंने एक और फैब्रिक लिया है, बिल्कुल इसके जितना ही लंबा और इसके जितना ही चौड़ा। अब हम ये नीचे वाले फैब्रिक को सीधा करके रखेंगे और नेक वाले फैब्रिक को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे, बिल्कुल बराबर रखेंगे दोनों को। और यहाँ पे ना बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे अंदर की तरफ सिलाई लगा लेंगे। तो ऐसे हमने बुकरम के किनारे किनारे सिलाई लगा ली है। अब हम ये बीच वाले फैब्रिक को कट कर देंगे अपनी सिलाई के साथ लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए। तो अब हम इसमें छोटे छोटे कट्स भी लगा लेंगे। तो ऐसे कट्स भी इसमें लग चुके हैं। अब हम इस नेक को पलट लेते हैं। तो ऐसे इस नेक को ना हमने पलट लिया है। अब हम इसे ना यहाँ से प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेंगे। यहाँ पे हम कोई भी सिलाई नहीं लगाएंगे। और बाहर की तरफ से भी ये जो हमारे पास एक्स्ट्रा मार्जिन है ना आधे आधे इंच का, इसे हमने ऐसे बुकरम के साथ साथ अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए ना यहाँ से इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेना है। पीछे से भी हमने बिल्कुल इसके बराबर इसे अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए ऐसे ही इसको सेट करके बिठा लेना है। तो अभी मैं आपको इसको प्रेस करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमने छोटे वाले नेक को ऐसे तैयार कर लिया है प्रेस के साथ। ये देखिए बाहर से भी हमने बिल्कुल बराबर बराबर फोल्ड करते हुए ना इसे अंदर की तरफ प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। अब हम इसे ना अपनी कुर्ती के साथ स्टिच करेंगे। तो नेक को इस तरीके से हम खोल के रखेंगे ऐसे, और कुर्ती वाले नेक को ना हम इसके अंदर ऐसे दबाते हुए ऐसे दबाते हुए ना यहाँ पे हमने किनारी की सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए ये छोटे वाला नेक भी हमने ऐसे कुर्ती पे स्टिच कर लिया है और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये neck design बनके तैयार हुआ है। तो आप भी ये वाला neck design अपनी कुर्ती पे ज़रूर ट्राई करें। तो अभी मैं आपको अपनी पूरी कुर्ती तैयार करके दिखाती हूँ। तो रेडी होने के बाद हमारी ये कुर्ती कुछ ऐसे आ जाएगी। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है ना। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.